इस वीडियो के अंदर हम जानेंगे कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने भारत की आज़ादी की लड़ाई में हिस्सा क्यों नहीं लिया था, उसके क्या कारण रहे हैं। तो इसमें हम जानेंगे कि अंबेडकर ने अंग्रेज़ों के खिलाफ जंग क्यों नहीं लड़ी, क्या वह ब्रिटिश शासन को अच्छा मानते थे, उन्होंने ब्रिटिश हुकूमत में पद क्यों स्वीकार किया था, और चौथा सवाल है कि उनका महात्मा गांधी के साथ में मतभेद क्यों हुआ था। ये चार सवालों का हम जवाब जानने की कोशिश करेंगे। जैसे हम जानते हैं कि भारत में अधिकतर महान शक्ति जो शख्सियत हैं उनके बारे में लोगों की दो राय होती है। एक लोग है जो एक वर्ग है यहाँ पर लोगों का, वो उनकी अच्छाइयों को गिनता है, और दूसरा वर्ग है वो उन पर उंगली उठाता है। तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने इस बात से अछूते नहीं रहे हैं, कुछ लोग उनको अच्छा बताते हैं और कुछ लोग उन पर उंगली उठाते हैं। एक तरफ उन्हें संविधान निर्माता और दलित समाज का उद्धारक बताया जाता है, तो दूसरी ओर कुछ लोग स्वतंत्रता संग्राम में हिस्सा न लेने की बात कह करके उन पर निशान साधते हैं। आम्बेडकर के जो आलोचक हैं वो दावा करते हैं कि वे अंग्रेज़ों के साथ थे और उन्हीं के मुताबिक काम करने की वकालत करते थे। ऐसे में सवाल उठता है कि आखिर अंबेडकर का असली मकसद क्या था। दरअसल अंबेडकर का मकसद वही था जो स्थापना के वक्त कांग्रेस का था। 1880 से 1900 के दौर में कांग्रेस जैसे तमाम संगठन थे जो अपने समुदाय के लिए अधिकारों की मांग करते थे, जैसे कि सती प्रथा हो गया, बाल विवाह का अंत करवाना हो गया, और अब फिर मराठा रेजिमेंट की बात करें, जाट रेजिमेंट की बात करें, महार रेजिमेंट की बात करें, तो इन रेजिमेंट को बनाने की मांग उठी। सिविल सर्विसेज में कैंडिडेट्स की उम्र बढ़ाने के लिए भी विरोध होने लगे थे ताकि ब्रिटिश हुकूमत में हिंदुस्तानियों को ज़्यादा प्रतिनिधित्व मिल सके। और ये मांगे बढ़ते बढ़ते उन्नीस सौ उनतीस में पूर्ण स्वराज्य और 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन तक ये बातें पहुंच जाती हैं। तो अगर हम इसी ऐतिहासिक क्रम पर नज़र डालें तो हमें पता चलता है कि अंबेडकर की मांग भी ऐसी थी। वह पहले अपने समुदाय की भलाई चाहते थे। उनका मानना था कि अगर किसी शख्स को समाज में सिर उठाकर चलने की आज़ादी नहीं है तो उसके लिए देश की आज़ादी का कोई मायने नहीं रखता है। इसलिए वह सत्ता में पिछड़े तबके को हिस्सेदारी चाहते थे। जो भी सत्ता है उसमें वो पिछले तबके की हिस्सेदारी चाहते थे, जिन्हें जातीय व्यवस्था ने ऐसे कामों तक सीमित कर रखा है जो सम्मान की नज़र से नहीं देखे जाते थे। तो डॉक्टर अंबेडकर हैं वो दलितों की दुर्दशा के लिए हिंदू धर्म की ऊंच नीच वाली व्यवस्था को जिम्मेदार मानते थे। उन्होंने वर्ण व्यवस्था को पैरोकारी करने वाली किताब यानी मनुस्मृति की प्रतियां भी यहाँ पर उन्होंने जलाई है, क्योंकि मनुस्मृति है वो यहाँ पर वर्ण व्यवस्था को ज़्यादा प्राथमिकता देती थी। उनका मानना है कि हिंदू धर्म मनुस्मृति के हिसाब से चलता है, उसमें ऊंच नीच कूट कूट करके भरा हुआ है। दी फिलॉसफी ऑफ हिंदूज में इसमें अंबेडकर ने लिखा है कि मनु ने चार वर्ण की वकालत की है, फिर चारों वर्णों को अलग अलग रखने के लिए जाति व्यवस्था की नींव पड़ी। मनु ने जाति की रचना की या नहीं की, यह तो पता नहीं है, लेकिन उन्होंने इस व्यवस्था के बीज जरूर बोए हैं। स्वतंत्रता आंदोलन के दौर में सत्ता और जमीन जायदाद में दलितों की हिस्सेदारी न के बराबर थी। डॉक्टर अंबेडकर ने अपनी किताबों और लेखों में अनगणित बार दलितों के उत्पीड़न, उनके जातीय तिरस्कार वाली जो खबरें हैं उनका हवाला दिया है। उनका मानना था कि हिंदू धर्म की जाति व्यवस्था को खत्म किए बगैर वह मुमकिन नहीं कि दलित समाज में सम्मान के साथ वो जी सके, और यही वजह है कि वे सत्ता में दलितों की हिस्सेदारी चाहते थे ताकि उनके खिलाफ हो रहे अत्याचारों को रोका जा सके। और अंबेडकर दलितों की दशा सुधारने की मांगों पर अड़े रहे और वही कांग्रेस लगातार अपनी मांगों और आंदोलनों का दायरा बढ़ाती रही। उसने दलितों से जुड़े मसलों को अनदेखा तो नहीं किया, लेकिन उनकी स्थिति सुधारने के लिए कुछ भी नहीं किया। उनका मानना था कि जब आज़ादी मिल जाएगी तो दलितों के साथ होने वाले भेदभाव भी अपने आप खत्म हो जाएंगे। वही अंबेडकर का मानना था कि छुआछूत अंग्रेजों की देन नहीं है जो उनके जाने से खत्म हो जाएगी। दलितों के साथ यह भेदभाव तो धार्मिक आधार पर किया जा रहा है। और अंबेडकर ने शोषित और वंचितों को अधिकार दिलाने की अपनी मुहिम है वो जारी रखी और उन्हीं की वजह से साइमन कमीशन वंचित तबके को प्रतिनिधित्व देने को राजी हुआ था। और वही कांग्रेस ने साइमन कमीशन के खिलाफ जोरदार आंदोलन चला रखा था। और ब्रिटिश सरकार ने अगस्त 1932 में दलितों को पृथक निर्वाचन का अधिकार दिया था और इसमें दलितों को वोट देने का अधिकार था। एक वोट से भी अपने समुदाय का प्रतिनिधित्व चुन सकते थे और दूसरे से किसी सामान्य वर्ग का प्रतिनिधित्व वो चुन सकते थे। तो इसमें शक नहीं है कि अंबेडकर ऐतिहासिक पुरुष थे। उन्होंने दलितों के उत्थान के लिए कई प्रयास किए, संविधान बनाने में उन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई और उनकी ज़िंदगी से जुड़े कई असहज करने वाले तथ्य भी हैं जिन पर वक्त की धूल पड़ गई है और इस धूल को झाड़े बिना अंबेडकर का उचित मूल्यांकन नहीं हो सकता है। तो इस लेख के अंदर हमने बताया कि अंबेडकर का जो उद्देश्य था वो किस तरीके से था। वो दलितों का ज़्यादा उद्धार चाहते थे क्योंकि उनका मानना था कि आज़ादी मिलने से दलितों का उद्धार नहीं होने वाला है, क्योंकि जो जाति व्यवस्था की जो देन है वो अंग्रेज़ों के द्वारा नहीं है, वो हिंदू धर्म के अनुसार, वर्ण व्यवस्था के अनुसार इसका जन्म हुआ है। इसलिए हमें इसको मिटाना होगा, जाति व्यवस्था को मिटाना होगा और उनको जो दलित हैं उनको हिस्सेदारी देनी होगी।